कोमोडिटी मार्केट से जुड़ी हर खबर सिफ न्यूज मार्केट 24 पर खबर काम की भजारों में चने में कमजोरी दर्जकरी दाल मिलों की खरीद कमसाहर वां ने कि वज़धा हैं अगर आप सोच रहें कि बहुत जदा आईकी तो ऐसा नहीं देखा घा रहा है सेटम्बर की महीने के बाद और काफी जादा तेवारी सीजन जो है वो स्टार्ट हो जाएगा नवराती दिवादी जासे बड़े तेवार हैं तो डिमांड एक अच्छी निकल सकती है जिसकी वज़ासे मार्केट में आपको चनि में तेशी देखने को मिलेगी और इसके सब्सक्राइब तक की कमजोरी दर्श करिए दिली में और मंद्र प्रदेश देखते हैं तो सब्सक्राइब तक आपको यहां से बजारों में लेवल देखने को मिल सकता है इसके अलावा अरहर दाल में भी गिरावट है लेकिन बहुत जादा लंबी सोड़ी गिरावट नही चैननेता है जानकारों के रयंस्टार आपकोर semis क्रेंट में तेजल्स्टा में रहिए लेकिन जल्ड वहां से सब्सक्राइबiedy दैज में कब्रेंट्साइग को सब्सक्राइब परएं जल्ड़ है सब्सक्राइब करें कि देखे जा रहे हैं अगर आप देखेंगे तो 275 रुपए तक दाम कमजोर रहे 9750 रुपए प्रतिकोंटल का दाम यहां पर देखा गया इसके अलावा देशी कीमते हैं वह सोलापूर अगर देखते हैं तो स्टॉप कम है इसी वजह से मंदा बहुत जादा और बहुत देर तक नजर नहीं आ रहा है बरसा से नहीं पहुंचकर उड़त एफक्यू के जो भाव हैं इसमें लगातार तूसरे दिन बीज़ जॉलर तक की गिरावर दर्जगरी गई उड़त कीमते हैं वह डॉलर में लगातार दूसरे दिन कमजोर रही हैं घरेलु बजार में से कीमतों में वन्ना दर्श किया गया है वैपारों के अनुस्वार जिस तरह से घट रहे हैं उसको देखते हुए दालमी ने केवल जुरुत के साफ़ से खरीडारी कर रही हैं रेट के बा 9100 रुपर परति कुंटल के दाम रहे गए हैं इस दोरान 50 रुपर तक कमजोर रुकर 8700 रुपर परति कुंटल के आसपास घजारों में देखे गए हैं कपक का चछा सीजन चल रहा है जिसकी वज़़ा से सिस्टमबर में और अक्टूबर में आने वाले दिनों में अगर द के लिए कम हैं दिली में मसूर के दाम में 25 रुपय तक कमजोरी दर्श करी गई जबकि आयतित के भाव बंदरगाओं पर काफी हतक इस्टेबल बजारों में नज़राइब नेफेड घरेलू बजारों में देशी और आयतित मसूर के दाम में नीचे दाम पर विक्वाली कर साथ ही हाल में कैनेडा में इसकी कीमितों में हलका समंदा दर्श किया गया है उधर खपर का सीजन चल रहा है उसकी वजह से बिहार बंगाल और असाम में मांग बढ़ सकती है जिसकी वजह से आने वाले टाइम में आपको खरीदारी अच्छी देखने को मिलेगी मद्द्प के आयते 2021 की मसूर बेशना के लिए 7656 की उच्छतम निवदा मिली है और इसके अलावा मुंद्रा बंद्रगाहा पर निगम को 5588 रुपा प्रतिकुंटल की दर से उच्छतम निवदा मिली है मुंग दाल के बारे में अगर बात करते हैं तो दिली के साथ साथ उत्वादक म प्रतिकुंटल के इसाफ से चल रहा है इंदौर में समर मुंग में 7000 से 7500 रुपए प्रतिकुंटल का बजारों में दाम देखकर चल सकते हैं और आने वाले दिलों में अगर देखा जाए को कीमतों में तेजी वन्दिया बजारों में बारिश पर काफी अधर डिपेंड कर सब्सक्राइब देखने को मिल सकता है तो आज ही खबरों में सिर्फ इतना ही मिलते हैं आप सब्सक्राइब के साथ अब तक के लिए सब्सक्राइब से सब्सक्राइब